क्लास 10th के प्यारे विद्यार्थियों ध्यान दें, आज के इस वीडियो में हम आपका जो चैप्टर 2 है वन एवं वन्य जीव संसाधन, क्लियर है, उस चैप्टर से मैंने बहुत सारे क्वेश्चन बता दिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, पहले जो चैप्टर है उसके मैंने सारे क्वेश्चन बता दिए। यदि वहाँ से चाहिए आपको तो प्ले लिस्ट में मिल जाएगा। ये आपका पार्ट 2 है वन्य एवं वन्य जीव संसाधन, उसके बहुत सारे क्वेश्चन प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और बचे हुए क्वेश्चन की श्रृंखला में आपका स्वागत है। तो देखिए आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वन्य प्राणी संरक्षण क्यों आवश्यक है और वन्य प्राणी संरक्षण के उपाय, मतलब एक ही वीडियो में संरक्षण क्यों आवश्यक है और उनके उपाय आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। देखिएगा वन्य प्राणी, मैंने यहाँ पर हेडिंग डाली है, तो देखिएगा वनों के साथ साथ वन्य जीव भी मानव के लिए महत्वपूर्ण संसाधन है। क्लियर है, वनों के साथ साथ, अब आपको पता है वन हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है, तो वन के साथ साथ क्या है, वन्य जीव भी तो एक उपयोग है। क्लियर है, तो वनों के साथ साथ वन्य जीव भी मानव के लिए महत्वपूर्ण संसाधन है। वन्य जीवों में मांस, खाल, हाथी दांत आदि प्राप्त होते हैं, हाथी के दांत, क्लियर, इनका बहुत ही उपयोग होता है, जैसे मांस, क्लियर है, और खाल से बहुत सारी चीजें बनाई जाती है, हाथी के दांत से बहुत सारी चीजें बनाती है। तो ये क्या हुआ हमारे लिए एक उपयोगी हुए ना, क्लियर है। तो वनों के साथ साथ वन्य जीव भी मानव के लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। समझेगा, उसमें भनी मत देखिएगा, मैं बोल रहा हूँ जिसमें समझेगा आप। क्लियर क्या है कि वनों के साथ साथ क्या है, वन तो महत्वपूर्ण है ही सही, परंतु वन्य जीव संसाधन भी महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इससे हमें मांस, खाल, हाथी के दांत आदि आदि प्राप्त होते हैं। वन के साथ साथ मानव ने वन्य प्राणी को भी बेदर्दी से विनाश कर दिया है। मतलब आप, आप, आपने देखा होगा पहले के जमाने में कितने पेड़ हुआ करते थे, क्लियर है, जंगल हुआ करते, परंतु मानव ने अपनी दैनिक जीवन की सुख सुविधा के लिए क्या कर दिया, वनों का विनाश कर दिया। और जब विनाश कर दिया तो क्या रहेगा, वन्य जीव भी समाप्त हो जाएंगे। क्लियर है, क्योंकि दुकड़ने की जगह नहीं रहेगी, क्लियर, उन्हें चारा चरने की जगह नहीं मिलेगी, तो क्या होगा, वे भी मर जाएंगे, मतलब उनका भी विनाश होगा। क्लियर है, तो बेदर्दी से विनाश और बाकी का इधर मिलेगा वन कर दिया है, जिससे वन्य जीवों का अस्तित्व ही खतरे में पड़ गया। क्लियर, जब जंगल में रहते तो जंगल ही काट दिया तो उन्हें रहने की जगह बची नहीं। क्लियर, जिससे उनका जो जीवन है वो क्या हो गया, खतरे में पड़ गया। क्लियर है, बाघ, हाथी, गेंडे आदि की संख्या में निरंतर कमी आ रही है। क्लियर है, पहले के जमाने में बहुत हाथी हुआ करते, थोड़े दिनों में और कम हो गए, अब दिखेंगे भी नहीं आपको। क्लियर, गेंडे नहीं दिखते। क्लियर है, बाघ, क्लियर, ऐसे बहुत कम आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर है, निरंतर कमी आ रही है, इसलिए वन्य जीव जंतुओं को उनके मूल प्राकृतिक रूप में अपनाने देने के लिए वन्य जीवों का संरक्षण अनिवार्य है। क्लियर है, मतलब उनकी रक्षा करने के लिए, क्लियर है, वन्य जीव जंतुओं का उनके मूल प्राकृतिक रूप में अपनाने देने के लिए वन्य जीवों का संरक्षण अनिवार्य है। क्लियर है, यहाँ तक हो गया। तो ये था वन्य प्राणी संरक्षण क्यों आवश्यक है। और क्या देखेंगे अब इस वीडियो में, वन्य प्राणी संरक्षण के उपाय, उपाय क्या क्या है जिस कारण से हम इन्हें रोक सकते हैं। तो क्लियर है, वन्य प्राणी संरक्षण के निम्न उपाय। मैंने एक लाइन आपको जस्ट बताई थी, यदि आपसे कोई उपाय पूछे, कोई लाभ पूछे, कोई हानि पूछे, कोई अंतर पूछे, तो आप क्या करोगे, निम्न हानियां हैं, निम्न अंतर है, निम्न उपाय है, निम्न लाभ है, निम्न प्रयोग है, निम्न अंतर है। क्लियर, आपको ऐसे करना है। यदि कोई पूछे जैसे वन्य प्राणी संरक्षण क्यों आवश्यक है, तो मैंने हेडिंग बताई थी, परंतु इसमें उपाय पूछे तो जितने उपाय यदि निम्न है, दो तीन पॉइंट है, तो वहां पर आपको निम्न लिखना अनिवार्य है। क्लियर है, जिसमें और सुंदरता आएगी कॉपी में। तो देखिएगा, वन्य जीवों के प्राकृतिक आवासों को बिना हानि पहुंचाए नियंत्रित करना। क्लियर है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना बिना हानि पहुंचाए। क्लियर है, वन्य जीवों के प्राकृतिक आवास मतलब जहां वो रहते हैं उनको क्या करना, बिना हानि पहुंचाए नियंत्रित करना। क्लियर है। दूसरा है वन्य जीवों के शिकार पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाना। जो शिकार कर देते हैं प्रतिबंध लगाओ भैया, कोई भी शिकार नहीं करेगा, जिससे क्या होगा, वो मरेंगे नहीं, जिससे कि उनके जो यहाँ पर नियंत्रण कमी आ रही है वो कमी नहीं आएगी। क्लियर है। तीसरा है वन्य क्षेत्रों में जैव मंडल रिसर्च की स्थापना करनी चाहिए, जैव मंडल की, क्योंकि वो देखभाल करते रहेंगे क्या कमी क्या कमी नहीं है। क्लियर है। तो ये थे वन्य प्राणी संरक्षण के उपाय। एक बार और देखिएगा, वन्य जीवों के प्राकृतिक आवासों को बिना हानि पहुंचाए क्या करना, नियंत्रित करना। दूसरा है वन्य जीवों के शिकार पर क्या करना, पूर्ण प्रतिबंध लगा देना। तीसरा है वन्य क्षेत्रों में जैव मंडल रिसर्च की स्थापना करना। क्लियर। तो ये था मेरा जो आपका वन्य प्राणी संरक्षण क्यों आवश्यक है। तो अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगली ही वीडियो में मैं आपको बचे हुए क्वेश्चन बता दूंगा। क्लियर है, पूरे आपका पार्ट एक पार्ट दो मैंने कवर करा दिया, लगभग ये पार्ट दो भी लगभग कवर हो चुका है, एक दो प्रश्न और बचे हैं। क्लियर, उसके बाद हम पार्ट तीन पर चलेंगे, फिर पार्ट चार। क्लियर, पार्ट तीन में से क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, डायरेक्टली हम पार्ट चार पर चलेंगे। मतलब एक से लेकर आप चार तक का आपके क्वेश्चन हो जाएंगे सोशल साइंस में। क्लियर हो, हिंदी के भी यहाँ पर पर डे मैं डाल रहा हूँ, तो जिस विद्यार्थी को रेगुलर क्लास लेनी वो जरूर आई चैनल पर। क्लियर है, आपको रोज पर डे यहाँ पर वीडियो मिलेगी सीखने के लिए, प्रिंटेड नोट्स साथ में बनाइएगा। क्लियर है, और आपकी कोचिंग स्कूल से पढ़िएगा और सेल्फ स्टडी जरूर करिएगा। क्लियर, मैं ये नहीं कह रहा इस पर ही डिपेंड रहे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपको इस चैनल से मिलते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में।